छोटी हूँ तो भी इस दुनिया में आने के लिए मैंने तो कोई जिद नहीं की थी ना। माँ, तुम्हारी वजह से मैं इस दुनिया में आई और इस दुनिया को देखा, लेकिन तुम्हारी ही चेहरा नहीं देख पाई। अनामिका मेरा नाम, मेरा घर, मेरे माता पिता कौन है, यहाँ तक मुझे नहीं पता। इस स्वार्थी दुनिया में माँ के रूप में तुम मेरी रक्षा करोगी, शायद यह भगवान को पता था, इसलिए उन्होंने मुझे इस दुनिया में भेजा होगा। लेकिन माँ, तुमने तो मुझे कपड़े में लपेटकर सड़क पर ही फेंक दिया। तो इतनी निर्दयी कब से हो गई माँ? बताओ मेरी क्या गलती थी?
इस अज्ञात बच्ची के माता पिता के खिलाफ सुनीता हंसराज कुबरे की जुबानी शिकायत पर भादवी की धारा 317 के तहत मामला दर्ज किया गया। आगे की जांच पुलिस निरीक्षक राकेश नलगुंडवार द्वारा की जा रही है। अनैतिक संबंधों का परिणाम या बच्चा अनैतिक संबंधों से या फिर लड़की होने से उसे इस तरह लावारिस छोड़ दिया होगा, ऐसी चर्चा परिसर में हो रही है। उसी प्रकार इस बच्ची का किसी को कुछ पता नहीं चल सके या फिर जंगली जानवर इसे खा जाए और सारे सुराग नष्ट हो जाए, इस उद्देश्य से बच्ची को फेंकने की भी चर्चा गांव में हो रही है। एक नवजात भ्रूण शायद यही सवाल अपनी जन्मदाता मां को पूछ रही है। एक मां ने अपने पेट के गोले को बड़े ही निर्दयता से जंगली जानवरों के हवाले एक खेत में फेंक दिया। देश भर में बच्चियों के साथ आए दिन कोई ना कोई घटनाएं हो रही हैं। ऐसे में यह दिल झंझोर देने वाली घटना देवलापार पुलिस स्टेशन अंतर्गत आने वाले नीमटोला में प्रकाश में आई है। बुधवार की रात करीब 11 बजे नीमटोला की सुनीता हंसराज कुमरे यह अपने खेत में अपनी बेटी के साथ खेत की रखवाली करने गई थी। उसके खेत में घास से बने झोपड़े में छोटे बच्चे की रोने की आवाज आई। इतनी रात गए छोटे बच्चे की आवाज उसने झोपड़ी में जाकर देखा तो वहां के मचान पर एक नवजात बच्ची दिखी। आसपास नवजात की मां या किसी और को ढूंढा पर कोई नजर नहीं आया। ऐसे कुछ अजीब लगा, लेकिन लावारिस नवजात शिशु मिलने से वह घबरा सी गई। उसने ग्रामवासियों के माध्यम से पुलिस को इसकी जानकारी दी। सूचना मिलते ही थानेदार प्रवीण बोरकोट ने अपने स्टाफ सहित घटनास्थल पर पहुंचे। महिला पुलिस उपनिरीक्षक लक्ष्मी एस दौड़ के उस बच्ची को उठाकर उसके माता-पिता की खोजबीन की, लेकिन कुछ पता नहीं चल पाया। इसके बाद बच्ची को महिला पुलिस कर्मचारी स्नेहा डोंगरे के हाथों सही सलामत बच्चे की देखभाल करने के लिए मेडिकल हॉस्पिटल nagpur में भर्ती किया गया है और उस बच्चे की अभी स्वस्थ होने की जानकारी मिली है।